गुजरात के सुरज शहर में एकसिडेंट की वज़े से एलपीजी सिलेंडर लेकर जा रहे एक ट्रक में भीशन आग लग गई आग की चपेट में वहां से गुजर रही एक स्कूल बस भी आ गई बस पर 25 बच्चे सवार थे जिनें बचा लिया गया है अगनी शमन की पाँच गाड़ियों ने किसी तरह से आग पर काब उपाया हाथसे में किसी के हताहत होने की कोई खबर नहीं है सिलेंडर फटने की वज़े से जोरदार धमाकी हुए जिसकी आवाज दूर दूर तक सुई गई बताया जा रहा है कि यह ट्रक सूरत के ओल पैड मसाम गन से गुजर रहा था लेकिन हाथसे का शिकार हो गया इससे उस पर लदे सिलेंडरों में आग लग गई और धमाके भी होने लगे इसी बीच वहां से गुजर रही एक स्कूल बस भी आग की चपेट में आ गई बस पर करीब 25 बच्चे सवार थे और कड़ी मशकत के बाद उन्हें बस से निकाल लिया गया है आग को बुजाने के लिए सूरत फायर ब्रिगेड की पाच गाड़ियों को मोके पर बुलाया गया काफी देर तक परियास करने के बाद किसी तरह से आग पर काभू पाया गया इस हाथसे में किसी के घायल होने की कोई सूचना नहीं है आग लगने के वज़े से ट्रक और बस पूरी तरह से जल गई है आग लगने से वहां से गुजर रहे एक अन्ने ट्रक को भी काफी नुकसान पहुचा है जे बीडी बैंक्वेट्स लाए है इंक्रेडिबल मैरिज पैलेस राजगराना आग लगने के लिए बैल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइग, शेर और सब्सक्राइब करें हैन्यवाद